नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर टारगेट CG S I और इस कड़ी में आपका ये रीजनिंग का लेक्चर नंबर 8 होने वाला है। तो फटाफट से चर्चा कर लेते हैं कि क्या कुछ खास रहने वाला है आज के सेशन में। तो यदि मैं आज के सेशन की बात करूं तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही खास हो जाता है। क्यों खास हो जाता है? क्योंकि यहाँ पर आज हम लोग इमेज से संबंधित प्रत्येक टॉपिक से रिलेटेड प्रश्नों की चर्चा करेंगे, जिनमें अगर मैं बात करूं तो मुख्यतः आपका mirror image, water image, paper cutting, paper folding, embedded figure या फिगर सीरीज की अगर हम बात करें तो इन टॉपिक से रिलेटेड हम लोग यहाँ पर क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे और साथ ही साथ अप्रोच भी देखेंगे कि कैसे हम चुटकियों में आसानी के साथ इन टॉपिक से संबंधित प्रश्नों को हल कर सकते हैं देखते ही। मुद्दा क्या है कि देखना भी एक आर्ट है और आपको देखने की ही कला यहाँ पर सीखनी है। तो कैसे देखना है इसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो हम लोग चर्चा करेंगे किसकी, वाटर एंड मिरर इमेज से संबंधित प्रश्नों की। तो अगर हम मैं बात करूं यहाँ पर वाटर इमेज और मिरर इमेज से रिलेटेड क्वेश्चंस को बनाने के लिए हमें किन कॉन्सेप्ट्स की जरूरत होती है, किस तरीके से हमारा अप्रोच होना चाहिए, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और इससे पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हम जान लेते हैं मिरर इमेज और वाटर इमेज से संबंधित, क्योंकि आपके जो पूरे के पूरे टॉपिक्स हैं, फिर चाहे हम बात करें पेपर कटिंग की, फिर चाहे हम बात करें पेपर फोल्डिंग की, एम्बेडेड फिगर की भी अगर हम बात करें तो आपको यही कॉन्सेप्ट्स काम आने वाले, इसलिए यहाँ पर हम mirror image and water image से संबंधित कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स की चर्चा कर लेते हैं। तो यदि मैं बात करूं मिरर इमेज की, तो मिरर इमेज में क्या होता है, आपके जो भी ऑब्जेक्ट हैं, कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट, यानी कि अगर हम बात करें जिसको हम टू इक्वल पार्ट्स में बांटें तो आपका लेफ्ट और राइट क्या होगा, सेम होगा, तो आपको ऑब्जेक्ट एज इट इज दिखाई देगा। यानी कि मिरर इमेज की अगर हम बात करें, जैसे अगर हम मान लेते हैं इंग्लिश अल्फाबेट का लेटर ए है और इसको हम क्या करते हैं, वर्टिकली टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, तो हमें इसमें लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों कैसे देखने को मिलते हैं, सेम देखने को मिलते हैं। इट मींस इसके इमेज में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। जबकि यदि मैं किसी अन्य लेटर की बात करूं, जैसे मैं ई की बात करूं, तो यहाँ पर जो आपको ये डंडियां यानी कि ई की जो ये तीन लाइनें आपको किधर दिखाई दे रही, टूवर्ड्स ईस्ट दिखाई दे रही हैं, ये आपको किधर दिखाई देने लग जाती है, टूवर्ड्स वेस्ट। या आप कह सकते हैं जो, जो लाइनें आपके कहाँ थी, टूवर्ड्स राइट में थी, वो आपको टूवर्ड्स लेफ्ट में दिखाई देने लग जाती हैं। यानी कि अगर हम बात करें मिरर इमेज की, तो मिरर इमेज में क्या होता है, जो आपका लेफ्ट साइड ऑब्जेक्ट में देखने को मिलता है वो मिरर में आपको कहाँ देखने को मिल जाता है, राइट साइड में देखने को मिल जाता है। इसके ऊपर हम थोड़ा और विस्तृत रूप में चर्चा करेंगे। क्लियर। जबकि अगर हम बात करें वाटर इमेज की, तो वाटर इमेज में क्या होता है, आपका टॉप साइड क्या बन जाता है, बॉटम बन जाता है, और बॉटम साइड क्या बन जाता है, टॉप बन जाता है। तो कुछ सेंटेंसेस के माध्यम से हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। जैसे अगर मैं इंग्लिश में एक सेंटेंस लिखूं, यू आर क्रिएटिव, पहले हम यहां पर मिरर इमेज समझते हैं। अगर मैं यहां पर इंग्लिश में एक सेंटेंस लिखूं, यू आर क्रिएटिव, क्लियर? तो जब हम मिरर इमेज की बात करेंगे तो ना केवल अल्फाबेट में चेंज आएगा, साथ ही साथ जो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट था वो आपको क्या नजर आएगा, राइट मोस्ट एलिमेंट नजर आएगा, कुछ इस प्रकार से। ये हो जाएगा आपका यू आर क्रिएटिव. क्लियर? तो अगर हम बात करें तो आपको यू जो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट आपका वाई था वो आपको राइट मोस्ट एलिमेंट नजर आने लगेगा। हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में भी एक सेंटेंस हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं। जैसे हमने कहा आप प्रतियोगी छात्र हैं, आप प्रतियोगी छात्र हैं। तो यदि इसको हम क्या करेंगे, मिरर में देखेंगे तो यह हमें कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। ये हो जाएगा आप, ये हो जाएगा प्रतियोगी और ये हो जाएगा छात्र और ये हो जाएगा हैं। क्लियर? तो अगर आप इसको क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट लेकर के जो उल्टी लिखी हुई इमेज दिखाई दे रही है, यदि आप इसको मिरर में देखेंगे तो ये आपको सीधा लिखा हुआ दिखाई देगा। यही कारण है कि जब हम एम्बुलेंस की बात करते हैं तो एम्बुलेंस हमें उल्टा लिखा हुआ दिखाई देता है, जिससे जब उसका इमेज किसी आगे चलने वाली गाड़ी में रिफ्लेक्ट हो तो उसको एम्बुलेंस की स्पेलिंग जो है वो सीधे तौर पे दिखाई दे। क्लियर? तो यहाँ पर बेसिक अगर हम बात करें तो जो अप्रोच हमें फॉलो करना होता है, यदि मैं बात करूं आपके एग्जाम हॉल की, सीधे हम चलते हैं आपके एग्जाम हॉल में, सीधे हम चलते हैं आपके पेपर पे। तो अगर मैं पेपर की बात करूं, पेपर में यदि मान लीजिए आपको मोबाइल अलाउड हो और मोबाइल में आप इस प्रकार से लगा करके लेफ्ट, यानी कि जब हम मिरर की बात करेंगे, मिरर आपका लेफ्ट में लगा हुआ हो या मिरर आपका कहाँ लगा हुआ हो, राइट में लगा हुआ हुआ हो, आपको इमेज कैसी दिखाई देगी, एज इट इज दिखाई देगी। यानी कि मिरर लेफ्ट में हो या राइट में हो, आपके इमेज में कोई भी परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा। यदि आपके एग्जाम हॉल में मोबाइल अलाउड होता तो आप इस प्रकार से लगाते मोबाइल और मोबाइल पे आपको मिरर इमेज में बनने वाली आकृति क्लियरली दिखाई पड़ जाती है। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि आपके एग्जाम में मोबाइल फोन अलाउड नहीं होता है। अगर हम बात करें घड़ी की, तो घड़ी में भी अगर आप इस प्रकार से लगा करके देखेंगे तो आपको क्या होगा, मिरर इमेज रिफ्लेक्ट करता हुआ दिखाई देगा पूछे गए प्रश्न के इमेज के लिए। क्लियर? लेकिन कई एग्जामों की अगर हम बात करें तो घड़ी भी अलाउड नहीं होती है। तो क्या कर सकते हैं, तो चश्मा भी आपका काम आने वाला है, यानी कि चश्मा अगर आप लगाएंगे तो चश्मे भी में भी आपको रिफ्लेक्शन देखने को मिल जाएगा। अब ऐसा नहीं करना है कि आपको चश्मा पहनने लग जाना है, चश्मा पहन करके आप एग्जाम में गए, जैसे ही आपने चश्मा उतार करके पेपर में लगाया, अगर ऑनलाइन परीक्षा है तब तो और खतरनाक। फिलहाल हम बात करें आपकी परीक्षा की एसआई की तो वो ऑफलाइन मोड में हो रही है। जैसे ही आपने पेपर पे क्या लगाया, अपना चश्मा लगाया, बगल वाला टेंशन में आ जाएगा कि आप करना क्या चाह रहे हो, ठीक है। तो चश्मा भी लगाने की जरूरत नहीं है, एकदम आसान तरीका, बिल्कुल इजी अप्रोच बताऊंगा कैसे आप चुटकियों में यहाँ पे प्रश्नों को हल कर सकते हैं, और स्पेशली जब आप एक ऑफलाइन परीक्षा में बैठे हुए हो। क्लियर? तो यहाँ पर मैं सारे अल्फाबेट्स की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बेसिकली प्रश्नों की बात करूंगा कि प्रश्नों को आप कैसे हल कर सकते हैं, फिर चाहे वो आपके अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चन हो, फिर चाहे वो आपके नंबर्स पर बेस्ड क्वेश्चन हो, या फिर आपके इमेजेस पर बेस्ड क्वेश्चन हो। क्लियर? तो देखिए, अगर हम बात करें मिरर इमेज की, तो मिरर इमेज वास्तव में होता क्या है। यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो आपको इंग्लिश अल्फाबेट ए से जेड तक लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर इसको मैं क्या कर दूं, लेफ्ट टू राइट, या फिर अगर मैं बात करूं राइट टू लेफ्ट, अगर रोटेट कर दूं तो इसके पीछे में जो आपको आकृति दिखाई देगी यही क्या है आपका, यही आपका है मिरर इमेज। तो आई होप कि यहाँ पर आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, यही आपका क्या हो जाएगा, मिरर इमेज हो जाएगा। और यदि मैं बात करूं इसी पेपर को मैं क्या कर दूं, अप साइड डाउन कर दूं या फिर डाउन साइड अप कर दूं, तो यही आपका क्या हो जाएगा, वाटर इमेज हो जाएगा, यानी कि जल प्रतिबिंब हो जाएगा। अब अच्छी बात क्या है कि आपकी जो परीक्षा है वो ऑफलाइन मोड में है, तो दिए गए प्रश्नों को आप आसानी से क्या कर सकते हैं, पेपर पलट करके, यानी कि अगर उस आकृति को आप थोड़ा सा पेन या पेंसिल से आप क्या करेंगे, एक बार उसके ऊपर आप पेन या पेंसिल चलाएंगे और पेपर को पलटेंगे तो क्लियरली आपको आकृति दिखने लग जाएगी। अब इसमें भी एक समस्या है, समस्या क्या है कि अगर मान लेते हैं ऑप्शन बी आपका आंसर है या ऑप्शन डी आपका आंसर है, क्लियर। तो जब आप ऑप्शन बी वाले को जब पेपर पलटेंगे तो डी वाला आपका क्या नजर आने लगेगा, बी नजर आने लगेगा, और बी वाला क्या नजर आने लगेगा, डी नजर आने लगेगा। तो इस चीज को ध्यान देना, वहां पर आप क्या करेंगे, पेन से थोड़ा सा पॉइंट बना लेंगे, जिससे आपको पता चल जाए कि यही वाला विकल्प क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ये हो गई एक तरीके की बात। दूसरे यदि मैं तरीके की बात करूं तो आपको इवन पेपर भी नचाने की जरूरत नहीं है, पेपर भी आपको घुमाने की जरूरत नहीं है। सिंपली अगर मैं बात करूं तो यहां पर देखिए, इसको मैं क्या करता हूं, रिमूव कर देता हूं। चलो पीडीएफ आपको चाहिए तो पीडीएफ में रहने देते हैं। यहां पर अगर हम बात करें तो साइड में समझ लेते हैं। जब हम बात करते हैं मिरर इमेज की, तो मान लेते हैं एक आकृति है जो कि आपको इस प्रकार से दिखाई दे रही है। क्लियर? ये क्या है आपकी एक्चुअल इमेज है, ये क्या है आपकी रियल इमेज है। इसको मैं रियल इमेज आर से डिनोट करता हूं। जब इसका हम क्या बनाएंगे, मिरर इमेज बनाएंगे। ध्यान दीजिए, जब इसका हम मिरर इमेज बनाएंगे तो मिरर इमेज में हम क्या समझेंगे, यहाँ पर डायरेक्शन के माध्यम से इसको समझ सकते हैं। डायरेक्शन की जब हम बात करें तो जो आपका हिस्सा क्या दिखाई दे रहा है, टूवर्ड्स ईस्ट दिखाई दे रहा है, वो टूवर्ड्स ईस्ट ही रहेगा। जो हिस्सा आपको, सॉरी मिरर की अगर हम बात करें तो जो हिस्सा आपको नॉर्थ दिखाई दे रहा है वो आपका नॉर्थ ही रहेगा, जबकि जो हिस्सा आपको ईस्ट में दिखाई दे रहा है वो कहाँ हो जाएगा, वेस्ट में हो जाएगा। तो अगर मैं मैप की बात करूं तो मैप में ये होता है आपका नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट, ये होता है वेस्ट। क्लियर? ये हो जाएगा आपका नॉर्थ ईस्ट, ये हो जाएगा आपका साउथ ईस्ट, ये हो जाएगा आपका साउथ वेस्ट और ये हो जाएगा आपका नॉर्थ वेस्ट। क्लियर? तो यहां पर अगर इस आकृति की मैं बात करूं तो इस वाली लाइन की अगर मैं बात करूं तो ये लाइन आप देख सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है। तो मैंने कहा मिरर में आपका जो चेंज आता है वो केवल और केवल कहां आएगा, ईस्ट और वेस्ट में आएगा। मिरर में चेंज कहां आएगा, केवल और केवल ईस्ट और वेस्ट में आएगा। यानी कि ईस्ट वाला क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, जबकि नॉर्थ आपका एज इट इज बना रहेगा। नॉर्थ आपका एज इट इज बना रहेगा। यानी कि अगर मैं बात करूं इसके मिरर इमेज की तो ये मिरर इमेज आपको इस प्रकार से नजर आएगा। क्लियर?
अब जब हम बात करते हैं वाटर इमेज की, तो वाटर इमेज में ध्यान दीजिए आपका ईस्ट और वेस्ट क्या होता है, एज इट इज बना रहता है, यानी कि पूर्व और पश्चिम में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, या आप कह सकते हैं दाहिने और बाएं में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, परिवर्तन केवल होता है आपके ऊपर और नीचे वाली आकृति में। जब मैंने लिखा यू आर क्रिएटिव, तो आप देख रहे थे जो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट था, जो सबसे बायां वाला भाग था वो दाहिना हो गया, जबकि जो सबसे दायां वाला भाग था वो बायां हो गया। लेकिन इसी को जब, जब हम क्या करते, जल प्रतिबिंब के तौर पर देखते, तो आपका वाई यहीं पर आपको देखने को मिलता। इट मींस यहां पर अगर हम बात करें तो नॉर्थ वाला क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा। अगर इसमें मैं एरो बना दूं, अगर मैं इसको एरो बना दूं तो ये आपका मिरर इमेज बन जाएगा। जबकि इसके हम वाटर इमेज की बात करेंगे तो मैंने कहा जो नॉर्थ है वो क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा, जो आपका वेस्ट है वो वेस्ट ही रहेगा। लेकिन ये क्या था, आपका नॉर्थ वेस्ट था, तो इस बार क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट के तौर पे आपको देखने को मिलेगा। क्लियर? तो ये कुछ तरीके हो गए इमेजेस को आइडेंटिफाई करने के लिए। और यहाँ पर जो बेस्ट अप्रोच होगा वो होगा आपका एलिमिनेशन मेथड। हम लोग यहाँ पर बाकी के विकल्पों को एलिमिनेट करके एक्चुअल आंसर को कैसे निकाल सकते हैं, इसके ऊपर हम लोग प्रश्नों के माध्यम से डायरेक्ट चर्चा करेंगे। क्लियर? तो बेसिक बातें हमने क्या सीखी कि अगर कोई भी एक आकृति है उसका अगर हम लेफ्ट साइड को राइट कर दें, राइट साइड को लेफ्ट कर दें, तो पीछे जो हमें आकृति बनती हुई दिखाई देगी, प्रतिबिंब बनता हुआ दिखाई देगा, वह कैसा प्रतिबिंब होगा, तो वो होगा आपका मिरर इमेज। इसी प्रकार से अगर हम किसी भी आकृति को क्या करते हैं, पेपर पे अगर बनी हुई आकृति को हम अपसाइड डाउन या फिर डाउन साइड अप करते हैं, तो पीछे में जो हमको आकृति बनती हुई दिखाई देती है वो क्या हो जाएगी, आपकी वाटर इमेज, यानी कि जल प्रतिबिंब हो जाएगी। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं डायरेक्शन के माध्यम से जब हम इसको समझने का प्रयास करते हैं, तो जब हम बात करते हैं मिरर इमेज की, तो मिरर इमेज में आपके नॉर्थ और साउथ में कोई भी परिवर्तन देखने को नहीं मिलता है, चेंज आपके केवल ईस्ट और वेस्ट में आता है। यानी कि जो ईस्ट वाला पार्ट है वो वेस्ट हो जाएगा, जो वेस्ट वाला पार्ट है वो क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा। जबकि हम बात करें अगर वाटर इमेज की, तो वाटर इमेज में क्या होता है, आपका ईस्ट और वेस्ट आपका सेम रहता है, चेंजेस आपको नॉर्थ और साउथ में देखने को मिलते हैं। तो ये हो गई बेसिक बातें किससे रिलेटेड, वाटर इमेज और मिरर इमेज से रिलेटेड, जो कि आपके अगर हम बात करें आगे आने वाले प्रश्नों में आपको हेल्प करने वाला है। क्लियर? अब हम बात करते हैं सीधे प्रश्नों की। प्रश्नों की यदि मैं चर्चा करूं तो यहां पर आपको पहला प्रश्न देखने को मिल रहा है और मैंने कहा केवल और केवल एलिमिनेशन करेंगे। प्रश्न की अगर हम बात करें तो हमसे दर्पण छवि के बारे में पूछा गया है या दर्पण प्रतिबिंब के बारे में पूछा गया है। तो जिन एरोज का यहाँ पर आपको फेस कहाँ दिखाई दे रहा है, टूवर्ड्स ईस्ट दिखाई दे रहा है, वो कहाँ दिखाई देगा आपको, टूवर्ड्स वेस्ट दिखाई देगा, यानी कि ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। क्लियर? दूसरी चीज मैंने कहा जो आपका राइट मोस्ट पार्ट है, यानी कि जो आपका दाहिना वाला भाग है वो किधर दिखाई देगा आपको, बाएं हिस्से में दिखाई देगा। तो बाकी के विकल्पों की अगर हम बात करें तो बाकी के विकल्पों में आपको ये वाला हिस्सा कहाँ दिखाई दे रहा है, बाईं तरफ दिखाई दे रहा है। जबकि मैंने कहा टॉप और बॉटम में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा, यानी कि ये अगर आपका निचला हिस्सा है तो निचला हिस्सा ही रहने वाला है, ऊपर नहीं चला जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी भी क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका एलिमिनेट हो जाएगा।
जबकि हम बात करें ये डार्क वाला जो आपका स्टार है, ये डार्क वाला जो स्टार है आपका नीचे था तो ये आपका नीचे ही रहेगा, लेकिन क्या है, लेफ्ट साइड है तो राइट साइड हो जाएगा। जबकि अगर मैं बात करूं इस वाले विकल्प की तो ये डार्क वाला स्टार आपको कहां दिखाई दे रहा है, ऊपर में दिखाई दे रहा है, इसलिए ये वाला विकल्प भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। यानी कि अगर मैं बात करूं यहां पर बचे हुए विकल्प की तो आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो ध्यान दीजिए ये वाली आकृति की अगर हम बात करें, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ई की। तो आपको पता है कि ई में जो आपकी ये लाइनें हैं, तीन लाइनें हैं, वो आपको कहाँ दिखाई दे रही हैं, दाहिनी तरफ दिखाई दे रही हैं, तो ये लाइनें आपको बाईं तरफ दिखाई देंगी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। बाकी के अगर मैं इन तीन विकल्पों की बात करूं तो जो आपका ये क्या था, लेफ्ट वाला हिस्सा था, वो आपको राइट साइड में दिखाई देगा, साथ ही साथ ये जो डार्क वाला पोर्शन है वो आपको कहां दिखाई देगा, जो कि राइट में था वो आपको लेफ्ट में दिखाई देगा। तीनों ही विकल्पों में आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर। इस वाली आकृति के हिसाब से आप ऑप्शन नंबर बी को भी क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं। बचे अपने पास कितने विकल्प, दो विकल्प। तो मैंने कहा जो टॉप में है यानी कि जो ऊपर की तरफ है, जो नॉर्थ की तरफ है वो एज इट इज बना रहेगा, उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा। जो साउथ की तरफ है वो एज इट इज बना रहेगा, उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा। यहाँ पर एरो का जो डायरेक्शन था वो किधर था, टुवर्ड साउथ था। और पूछा क्या जा रहा है हमसे, यहाँ पर पूछा जा रहा है मिरर इमेज के बारे में, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब के बारे में पूछा जा रहा है। और मैंने आपको बताया कि दर्पण प्रतिबिंब में चेंज केवल और केवल कहाँ होता है, लेफ्ट और राइट या फिर ईस्ट और वेस्ट में होता है। अगर बात करें इस एरो के डायरेक्शन की, जो साउथ में थी वो नॉर्थ में देखने को नहीं मिलेगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात कर लेते हैं फटाफट से अगले पूछे गए प्रश्न की। अगेन हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऑप्शंस को एलिमिनेट करेंगे। ये जो डार्क वाला पार्ट यहाँ पर आपको टुवर्ड्स लेफ्ट दिखाई दे रहा है वो आपको टुवर्ड्स राइट दिखाई देगा, एक ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। यहाँ पर इस अगर हम आकृति की बात करें, हेक्सागन की अगर हम बात करें तो ये आपको दिखाई देगा किधर, टुवर्ड्स राइट दिखाई देगा और सर्कल चला जाएगा आपका towards left. As well as इसका जो डार्क वाला पार्ट है, जो डार्क वाला पोर्शन है वो आपको कहाँ दिखाई देगा, टुवर्ड्स लेफ्ट में दिखाई देगा। तो यहाँ पर टुवर्ड्स राइट दिखाई दे रहा है, तो ये ऑप्शन भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। बच गए अपने पास कितने विकल्प, दो विकल्प, एक विकल्प है आपका ऑप्शन नंबर ए और एक विकल्प है आपका ऑप्शन नंबर सी। तो एरो की अगर हम डायरेक्शन की बात करें, जो नॉर्थ में देखने को मिल रही है वो हमें नॉर्थ में ही देखने को मिलेगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। तो अच्छी बात यह है कि आपकी परीक्षा जो है वो ऑफलाइन मोड में हो रही, तो वहां पर आप पेपर को घुमा करके भी आसानी से प्रश्नों को बना सकते हैं। फिलहाल हम चर्चा करेंगे यहाँ पर अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, ये जो डार्क वाला स्क्वायर है आपको किधर दिखाई देगा, टुवर्ड्स राइट दिखाई देगा। तो जहां पर डार्क वाला स्क्वायर टुवर्ड्स लेफ्ट में है, जैसे कि ऑप्शन नंबर डी में है, तो ये क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। इसके अलावा अगर मैं निचले हिस्से की बात करूं तो जो डार्क वाला आपको स्क्वायर कहां दिखाई दे रहा है, टुवर्ड्स राइट में दिखाई दे रहा है, ये किधर दिखाई देगा, टुवर्ड्स लेफ्ट में दिखाई देगा। तो जहां पर भी ये टुवर्ड्स राइट में आपको देखने को मिल रहा है वो ऑप्शन हो जाएंगे एलिमिनेट, यानी कि यहां पर हो जाएगा एलिमिनेट और ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एलिमिनेट। बस ये आपके पास एक ही विकल्प ऑप्शन नंबर सी, जो कि क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो इस तरीके से छोटी छोटी आकृतियों को आप पिक करके क्या कर सकते हैं, यहाँ पर केवल और केवल ऑप्शंस को एलिमिनेट करके चुटकियों में आंसर निकाल सकते हैं। क्लियर।
चलिए अब यहाँ पर जब हम बात करते हैं आपके अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चंस की, तो करना कुछ नहीं होता। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको सीक्वेंस के बेस पर क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे बाकी के विकल्पों को। तो यू की अगर हम बात करें तो यू आपका क्या हो जाएगा, जो लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है वो आपका राइट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा। तो जहां जहां पर आपको लेफ्ट में यू दिखाई दे रहा है वो दो ऑप्शन आपके क्या हो गए, एलिमिनेट हो गए। बाकी के अगर हम विकल्पों की बात करें तो यू के बाद टी देखने को मिल रहा है, जेड देखने को मिल रहा है, एफ मिल रहा है, वाई मिल रहा है, फिर आपको सिक्स के एच, यानी कि एलिमेंट तो सेम है, लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो एफ की अगर हम बात करें तो एफ के जो आपके ये दो, दो डंडियां हैं वो ऊपर की ओर है, तो ऊपर ही रहेंगी, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किसकी, दर्पण प्रतिबिंब की। भले वो आपका राइट में है तो किधर देखने को मिलेंगे, लेफ्ट में देखने को मिलेंगी। जबकि अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर सी की तो ऑप्शन नंबर सी में इसका आपको जल प्रतिबिंब बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि आंसर की हम बात करें तो बचता हमारे पास एक ही विकल्प, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर? तो अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चन हो, नंबर्स पर बेस्ड क्वेश्चन हो, सिंबल्स पर बेस्ड क्वेश्चन हो, प्रश्न कैसा भी हो आप उसको चुटकियों में हल कर सकते हैं by eliminating the other options. Clear? जैसे कि यहाँ पर आपको वर्ड देखने को मिल रहा है इफेक्टिव, तो अगर हम बात करें E double F E C T I V E, यानी कि सीक्वेंस आपका सही है। अगर हम बात करें यहाँ पर इनके बनने वाले दर्पण प्रतिबिंब की, तो सभी में आपको दर्पण प्रतिबिंब भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है सभी लेटर्स के लिए, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। लेकिन मान लेते हैं कि आपको एलिमिनेट करना होता तो हमें पता है ई का ई इस प्रकार से नहीं बनेगा। क्लियर? ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। फिर इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर तो एफ एक ऐसा बन रहा है और एक एफ ऐसा बन रहा है, यानी कि ये भी हो जाएगा एलिमिनेट, क्योंकि दोनों ही एफ के लिए यहाँ पर सेम आकृति हमें बननी, बनती हुई दिखाई देनी चाहिए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी की, तो ऑप्शन नंबर सी क्यों एलिमिनेट हो रहा है, तो आपको जो सीक्वेंस है लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट कहाँ दिखाई देना चाहिए था, राइट मोस्ट एलिमेंट दिखाई देना चाहिए था, यानी कि यहां से शुरू करते E double F E C T I V E, यानी कि ये उल्टे क्रम में आपको देखने को मिलता जो कि आपको देखने को नहीं मिल रहा, यानी कि ये भी ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। बचता आपका एक ही विकल्प ऑप्शन नंबर ए, जो कि क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला जो प्रश्न है वो आपका थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, और ये जो प्रश्न आप देख पा रहे हैं ये सभी आपकी परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न है। तो अगर मैं बात करूं सीक्वेंस के बेसिस पर, तो सीक्वेंस के बेसिस पर आपको यहाँ पर क्या कोई एलिमेंट, क्या कोई आपको विकल्प एलिमिनेट होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो ए के बाद में ई, फिर आपको यू, फिर आपको जी देखने को मिलता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका हो गया यहाँ पर एलिमिनेट। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो जी की आकृति बन रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जी की जो आकृति बन रही है ये वाटर इमेज वाली आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि ये विकल्प भी हो जाएगा एलिमिनेट। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो ई की जो आकृति आपको ये बनती हुई दिखाई दे रही है ये भी कैसी है, जल प्रतिबिंब वाली आकृति आपको बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि अगर हम बात करें ई की, जब हम मिरर इमेज की बात करेंगे तो इस प्रकार से बनता हुआ आपको दिखाई देना चाहिए, यानी कि ये ऑप्शन भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। बचेगा आपका एक ही ऑप्शन जो कि क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो आपको एलिमेंट्स पहचानना है। अगर हम बात करें अल्फाबेट्स की, तो जैसे कि मैंने आपको पेपर पे दिखाया उस प्रकार से आपको क्या करना है, अल्फाबेट्स लिख करके उनके वाटर इमेज और मिरर इमेज को एक बार अच्छे से देख लेना है। थोड़ी सी अगर हम बात करें अल्फाबेट्स की, आपको प्रैक्टिस कर लेनी है। क्लियर? बात करेंगे अगले प्रश्न की, जो कि आपका बेस्ड होने वाला है यहाँ पर जल प्रतिबिंब पर। तो जब हम जल प्रतिबिंब पर आधारित प्रश्नों की चर्चा करते हैं तो जो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट है वो आपका लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट ही बना रहने वाला है, यानी कि उसके डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो आपका जो ईस्ट में है वो ईस्ट में रहेगा, जो आपका वेस्ट में है वो वेस्ट में ही देखने को मिलेगा, इसमें कोई भी परिवर्तन आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर हम बात करें आर की तो दो ऑप्शन तो यहाँ पर ऐसे ही आपके क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। बाकी के अगर हम विकल्पों की बात करें तो हम चर्चा कर लेते हैं इनके सीक्वेंस की। तो आर के बाद एट मिलेगा, फिर आपको मिलेगा टी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट, बचा आपका एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी, जो कि क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए अगेन यहां पर आपको आकृति पर आधारित प्रश्न देखने को मिल रहा है। करना क्या है, थोड़ा सा आपको ध्यान से आकृति को देखना है। मैप की अगर हम बात करें तो मैप में ये जो आकृति हमें दिखाई दे रही है इसकी डायरेक्शन की अगर मैं बात करूं तो क्या है, ये साउथ ईस्ट डायरेक्शन है। तो मैंने कहा साउथ वाले का क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा। साउथ वाले का क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा। ये आपके टॉप के कॉर्नर से आपको आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि बॉटम के कॉर्नर से बनेगी और ये साउथ ईस्ट की तरफ बन रही है, तो ईस्ट का ईस्ट ही रहने वाला है, केवल आपका साउथ का क्या हो जाएगा, नॉर्थ हो जाएगा। तो अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर बी आपका एलिमिनेट हो जाएगा, बच गए आपके पास तीन विकल्प। इन तीन अगर हम विकल्पों की बात करें तो यहाँ पर कहीं भी आपको इस प्रकार की कोई आकृति बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, इसलिए आपका ये ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाएगा। और ये आपका यहाँ पर इस प्रकार से बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, ये भी क्या हो जाएगा आपका एलिमिनेट हो जाएगा। बचेगा आपका एक ही विकल्प जो कि क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस प्रकार से एक स्क्वायर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि ऑप्शन नंबर डी में कहीं भी आपको स्क्वायर बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। क्लियर। तो बाय एलिमिनेटिंग ऑप्शन हम क्या कर सकते हैं, आसानी से सही उत्तर को चुन सकते हैं। क्लियर। चलिए अगले यदि हम यहाँ पर प्रश्न की बात करें तो अगेन जो आपका टॉप मोस्ट एलिमेंट है वो किधर नजर आएगा आपको, वो बॉटम मोस्ट एलिमेंट के तौर पर नजर आएगा, यानी कि option number A eliminate, option number B eliminate. फिर मैंने कहा जो लेफ्ट साइड है वो लेफ्ट ही रहेगा, जबकि यहाँ पर ये वाली जो लाइन है आपको कहाँ नजर आ रही है, टुवर्ड्स राइट नजर आ रही है, यानी कि ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा एलिमिनेट। बचता है आपका एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि यहां पर हम चर्चा कर रहे हैं किसके, जल प्रतिबिंब यानी कि वाटर इमेज की। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो जो ट्रायंगल आपको इस प्रकार से देखने को मिलता है, जब हम बात करते हैं इसके वाटर इमेज की, तो आपको इस प्रकार से नजर आएगा। क्लियर। यानी कि अगर हम बात करें ये जो आपको ऊपर की ओर ट्रायंगल नजर आ रहा है, यानी कि इसके अगर हम टॉप वाले हिस्से की बात करें जो कि टुवर्ड्स नॉर्थ आप कह सकते हैं, वो आपको कहां नजर आएगा, टुवर्ड्स साउथ नजर आएगा। तो जिस किसी भी ऑप्शन में टुवर्ड्स नॉर्थ नजर आ रहा है, ये आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा एलिमिनेट, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा था। क्लियर। इसके बाद अगर मैं बात करूं ये जो हिस्सा आपको ऊपर नजर आ रहा है ये कहां नजर आएगा, आपको नीचे की ओर नजर आएगा, यानी कि अगर हम बात करें ऑप्शन सी में भी दिख रहा है, ऑप्शन बी में भी दिख रहा है, लेकिन ऑप्शन ए में आपको देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि ऊपर वाला पोर्शन आपको नीचे में देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इस वाले हिस्से की तो ये आपको कहां नजर आएगा, ऊपर की ओर नजर आएगा, ऑप्शन बी में भी नजर आ रहा है और ऑप्शन सी में भी आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर मैं बात करूं इस वाले हिस्से की, तो ये वाला हिस्सा और ट्रायंगल आप देखेंगे तो दोनों अलग अलग पार्ट्स में है, जबकि आपको ऑप्शन नंबर बी में एक ही पार्ट में देखने को मिल रहे हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर बी भी क्या हो गया, एलिमिनेट। बचा आपका एक ही ऑप्शन जो कि क्या है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी। तो करना कुछ नहीं है, केवल और केवल मैंने कहा देखना भी एक आर्ट है, तो देखना सीखिए। अगर आपने देखना सीख लिया तो समझ लीजिए कि आपको इस प्रकार के इमेज संबंधित क्वेश्चंस में कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली। तो देखने की कला को थोड़ा सा यहाँ पे आपको सीखना है और इंप्रूव करने की जरूरत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो हमें बनाना है मिरर वाटर इमेज, ठीक है। अच्छा मिरर इमेज बोला है, इसके पहले वाटर इमेज था, ठीक है। इस बार अगर मैं बात करूं तो हमें बनाना है क्या, मिरर इमेज। ये गलती से यहाँ पर आपका मिरर इमेज लिख गया है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो आपके विकल्प दिए गए हैं, चार के चारों विकल्प आपको वाटर इमेज पर बेस्ड दिए गए हैं, तो इसको मैं यहाँ पर करेक्ट कर दे रहा हूँ, आप लोग भी इसको करेक्ट कर लीजिएगा। यानी कि ये हो जाएगा आपका वाटर इमेज। हिंदी की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका जल प्रतिबिंब। क्लियर। बाकी पीडीएफ में आपको करेक्ट होकर के मिल जाएगा। तो अगर मैं बात करूं क्यू के वाटर इमेज की तो आपका ये ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट, इसके अलावा ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट, बचे आपके पास दो विकल्प। अगर हम बात करें यहाँ पर यू के वाटर इमेज की तो सही बना है, ए के वाटर इमेज की तो सही बना है, आर का वाटर इमेज सही बना है, ई का सही बना है और एल का भी यहाँ पर सही बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जबकि यहाँ पर अगर मैं बात करूं आर की तो मैंने कहा जो आपका हिस्सा क्या है, अगर आर के मैं इस वाले लाइन की बात करूं तो मैप के अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो कहाँ है ये, टूवर्ड्स नॉर्थ ईस्ट है। तो चेंज कहाँ आएगा, केवल इसके डायरेक्शन में आएगा। ये आपको कहाँ नजर आएगा, एक्चुअल आर में आपको नजर आएगा साउथ ईस्ट में, जो कि यहां पर आपको देखने को मिल रहा है। जबकि अगर हम बात करें यहां पर आर की तो ये आपको आर कहां देखने को मिल रहा है, टूवर्ड्स नॉर्थ वेस्ट, यानी कि ईस्ट का वेस्ट यहां पर नहीं बनेगा आपका, केवल और केवल चेंज किसमें आएगा, साउथ का नॉर्थ बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि अगर हम बात करें ऑप्शन की तो केवल और केवल यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपको सही तौर पे देखने को मिल रहा है वर्ड क्वेरल के वाटर इमेज के तौर पे। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला जो प्रश्न है देखते हैं यहाँ पर आपका जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग। तो जब हम बात करते हैं पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग की तो यहाँ पर भी हम वाटर इमेज और मिरर इमेज के कॉन्सेप्ट्स का यूज करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं थोड़ी सी बेसिक बातें आप लोगों के साथ में करना चाहूंगा। थोड़ा सा इस कॉन्सेप्ट को हम लोग समझना चाहेंगे। जैसे कि आपको एक पेपर दिखाई दे रहा है, पेपर को क्या किया जाएगा, फोल्ड किया जाएगा। तो इस पेपर को यदि मैं इस प्रकार से फोल्ड करता हूं, यानी कि इसके अगर हमने दो परतें बना ली, इस पेपर को अगर मैंने इस प्रकार से फोल्ड करके इसकी दो परतें बना ली और इस दो परत में से अगर मैं क्या करूं, इसमें से एक आधा हिस्सा काटूं इस प्रकार से, आधा हिस्सा मैंने क्या किया इस प्रकार से काटा, तो जब इसको हम ओपन करेंगे तो ये हमको नजर आएगा पूरे के पूरे एक हिस्से के रूप में, यानी कि एक सर्कल के रूप में। मैंने इसमें से क्या किया, केवल आधा सर्कल के रूप में आकृति काटी, लेकिन जब इसको हम ओपन करेंगे तो आधे का डबल अगर हम बात करें तो एक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको हमने दो परतों के तौर पे मोड़ा था। इसी प्रकार अगर हम क्या करें, किसी कागज को चार परतों में मोड़ें, यानी कि ये कागज इसको अगर हम चार परतों में मोड़ें, यानी कि ये हो गई इसके दो परत, और इन दो परतों को भी जब हम आधा करेंगे तो यहाँ पर हो गई ये चार परत।
अब इस चार परत में जब हम क्या करेंगे, आधे हिस्से को काटेंगे। इस चार परत में जब हम आधे हिस्से को काटेंगे तो चार की अगर हम बात करें, आधा गुणा अगर चार करोगे, पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई अगर आप फोर में करोगे तो आपको कितना नजर आएगा, दो नजर आएगा। यानी कि जब इसको हम ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमें दो प्रॉपर सर्कल बनते हुए दिखाई देंगे इस प्रकार से। जबकि अगर मैं बात करूं इसको चार परतों में कन्वर्ट करने के बाद अगर हम क्या करते हैं, एक पूरा का पूरा सर्कल, यानी कि एक पूरा का पूरा अगर हम यहाँ पर क्या करते इस प्रकार से होल करते, तो अगर चार परत है और हमने होल कितने किए, एक, तो जब इसको हम ओपन करेंगे तो ये एक होल हमें कितना नजर आएगा, ये हमें चार नजर आएगा, जो कि आप इस प्रकार से बनते हुए देख सकते हैं। ये एक होल हमें चार नजर आ रहा है। क्लियर? तो यही कॉन्सेप्ट का हमें यूज करना होता है जब हम बात करते हैं किसकी, पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग की। लेकिन जब हम बात करें, ये हो गई चर्चा किसकी, पेपर कटिंग की, पेपर फोल्डिंग के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। अब हम बात कर लेते हैं प्रश्नों में वाटर इमेज और मिरर इमेज से संबंधित हम अप्रोच को कैसे यहाँ पर, कॉन्सेप्ट को कैसे हम यहाँ पर यूज करते हुए प्रश्न को आसानी से बना सकते हैं। तो जब हम बात करते हैं मिरर इमेज और वाटर इमेज से संबंधित कॉन्सेप्ट्स को यूज करने का, तो यहाँ पर जो आपका लास्ट फोल्ड होगा वहां पर आपको केवल और केवल क्या कर लेना है, एक मिरर लगा लेना है। मैंने कहा मिरर आप राइट में लगाइए या मिरर आप लेफ्ट में लगाइए, आपको कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि आपकी जो आकृति बनेगी वो मिरर इमेज बनेगी, यानी कि दर्पण प्रतिबिंब वाली आकृति बनेगी। लेकिन यदि अगर हम मिरर की बात करें, मिरर हम टॉप या फिर बॉटम पे लगाएंगे तो जो आकृति हमें बनती हुई दिखाई देगी वह कैसी होगी, वह जल प्रतिबिंब पर आधारित आकृति आपको बनती हुई दिखाई देगी। अब इस पेपर की अगर मैं बात करूं तो इस पेपर को हमने बताओ कितने परतों में फोल्ड किया, तो आप कहेंगे यहां से जब हमने फोल्ड किया तो हो गई दो परत, और यहां से भी हमने फोल्ड कर दिया तो हो गई कितनी परत, चार परत। अब चार परतों में जब आप क्या करेंगे, दो कंप्लीट सर्कल को इस प्रकार से काटेंगे तो सर्कल आपने काटे दो, यानी कि दो का गुणा चार में करोगे तो आपको आठ सर्कल नजर आएगा। इस प्रकार आ, आपके अगर हम ऑप्शन की बात करें तो ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट और ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। क्लियर? ट्रायंगल एक आपने काटा, ट्रायंगल आपको कितना नजर आएगा, चार नजर आएगा, यानी कि अगर हम बात करें तो ये वाला ऑप्शन भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट, आंसर हो जाएगा सीधे सीधे ऑप्शन नंबर सी। यानी कि इस कॉन्सेप्ट का यूज करके आप चुटकियों में क्वेश्चन को बना सकते हैं। कहां पर आपको मिरर लगा करके देखना उसकी भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। जैसे इस आकृति की अगर हम बात करें तो हमने कहा लास्ट फोल्ड पे क्या लगा लेना है, अपने को मिरर लगा लेना है। लास्ट फोल्ड आपका यहां से यहां से आया तो यानी कि यहाँ पे हमें लगा लेना है मिरर। मिरर की अगर हम बात करें, मिरर जब टॉप पे हमने लगाया तो आकृति हमें कैसी बनती हुई दिखाई देगी, वाटर इमेज यानी कि जल प्रतिबिंब के रूप में आकृति बनती हुई दिखाई देगी। तो मैंने कहा जो साउथ है वो कहाँ नजर आता है, वो हमें नॉर्थ नजर आता है। क्लियर? तो ये हो जाएगा। और ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा आपको ये इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि इस प्रकार से आपको कटिंग दिखाई देगी। जो बॉटम मोस्ट था वो आपको टॉप मोस्ट बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि ये हमारा आधा हिस्सा बन करके क्या है, तैयार है। अब अगला जो मिरर लगाएंगे वो हम कहाँ लगाएंगे, टूवर्ड्स राइट लगाएंगे, यानी कि इस बार जो इसकी आकृति बनती हुई दिखाई देगी वह कैसी आकृति होगी, वह दर्पण प्रतिबिंब पर आधारित आकृति होगी। यानी कि दर्पण प्रतिबिंब में जो आपका लेफ्ट वर्ड्स है वो कहाँ दिखाई देता है आपको, राइट में बनता हुआ दिखाई देता है। एक आकृति आपको इस प्रकार से यहाँ पर बनती हुई दिखाई देगी, ये इस प्रकार से हो जाएगा और ये इस प्रकार से हो जाएगा। तो आसानी से यहाँ पर आप विकल्पों का क्या कर सकते हैं, चयन कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपका ये आकृति आपको बनती, जब इसको मैंने ऊपर ओपन किया था तो ये वाला आकृति हम यहाँ पर ड्रॉ करना भूल गए थे। क्लियर? तो अगर मैं विकल्प की बात करूं तो क्लियरली आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपको क्या देखने को मिलेगा, राइट आंसर देखने को मिलेगा, यानी कि option number sorry option number C क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, जबकि बाकी के ऑप्शन आपके क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे, जो कि इस प्रकार से आपको बनते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। क्लियर? तो आप वाटर इमेज, मिरर इमेज या जिस प्रकार से मैंने यहाँ पर पेपर को कटिंग करके दिखाया, किसी भी कॉन्सेप्ट का आप यूज करें, आप प्रश्न को आसानी से बना पाएंगे। एग्जाम हॉल में आपको पेपर को कुतरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, पेपर को फोल्ड करते हैं, दांत से फाड़ते हैं, पेन से काटते हैं, परेशान होते हैं, फिर भी आप एग्जाम में गलतियां करते हैं। तो आपको ये सब करने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर? यहां पर भी अगर मैं बात करूं, मैंने कहा लास्ट फोल्ड पे क्या कर देना अपने को, मिरर लगा देना, या तो ऐसे समझिए इसको मैंने एक परत में मोड़ा तो कितने हो गए, दो परत, यहां से मोड़ा तो हो गए तीन परत, और फिर इसको मैंने मोड़ा तो हो गए छह परत। अब छह परतों में यहाँ पे आप एक सर्कल काट रहे हैं तो जब आप इसको ओपन करेंगे तो छह सर्कल आपको देखने को मिलेंगे। इसी प्रकार छह आपको ट्रायंगल देखने को मिलेंगे, यानी कि ये ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट, ये ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट। बच गए आपके यहाँ पर दो ऑप्शन जिनमें आपको छह त्रिभुज और छह आपको सर्कल देखने को मिल रहे हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, मैंने कहा लास्ट फोल्ड पे क्या लगाएंगे, मिरर लगाएंगे। जब आप यहाँ पर मिरर लगाओगे लास्ट फोल्ड पर तो मिरर आप कहाँ लगा रहे हो, ऊपर लगा रहे हो। और मिरर जब आप ऊपर लगाओगे तो यदि कोई ट्रायंगल इस प्रकार से है तो आपको ट्रायंगल इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई देगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? बात कर लेते हैं फटाफट से यहाँ पर अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन यहाँ पर आपको कागज कितने परतों में फोल्ड दिखाई दे रहा है, तो यहां से मोड़ा आपने एक परत, यानी कि एक का डबल हो गया दो, और यहां से जब आपने मोड़ा तो दो का डबल हो गया चार। अब इन चार परतों की बात करें तो एक आपका कंप्लीट सर्कल है और दो आपके आधे सर्कल हैं। तो आधे का अगर आप क्या करोगे, इन दोनों की अगर हम बात करें तो ये दो आधे जो सर्कल है ये खुल करके कितने सर्कल बनाएंगे, ये वाला आपका निर्माण करेगा दो सर्कल का, ये वाला आपका निर्माण करेगा दो कंप्लीट सर्कल का, यानी कि इस प्रकार ये वाले हो जाएंगे चार सर्कल, और इसकी अगर हम बात करें तो ये भी बनाएगा चार सर्कल, यानी कि कुल सर्कल्स की जो संख्या है वो हो जाएगी आठ। तो यहां पर अगर हम बात करें तो आपको देखने को मिल रहा है तीन चार सात दो नौ एलिमिनेट। यहां पर अगर हम बात करें तो आपको आठ सर्कल देखने को मिल रहे हैं, यहां पर आठ सर्कल देखने को नहीं मिल रहे हैं, और यहां पर भी आपको आठ सर्कल बनते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। आंसर की हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? <clears throat> बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो यहां पर लास्ट फोल्ड पे हम मिरर लगाएंगे, तो जब इसको ओपन करेंगे तो इतने हिस्से को ये क्या करेगा, कवर करेगा। मिरर हमने लगाया किधर, टुवर्ड्स राइट, यानी कि बनेगा क्या इसका मिरर इमेज इस प्रकार से। क्लियर? और यहां पर फिर से हम राइट में मिरर लगाएंगे तो इन दोनों का बनेगा, यानी कि अगर हम ऑप्शन की बात करें तो option number A eliminate, option number B eliminate, option number C right answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। तो बाय एलिमिनेटिंग आप चुटकियों में क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं फटाफट से अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है कि जब इस पेपर को हम क्या करेंगे, ओपन करेंगे तो कितने भाग को कवर करेगा। तो यदि मैं यहाँ पर मिरर लगाता हूं और जब मैं इसको ओपन करता हूं तो ध्यान दीजिए कितने भाग को कवर करेगा, ये आपके इतने ही भाग को कवर करेगा। यानी कि ये वाला जो स्टार है आपका कहां पर बनता हुआ दिखाई देगा, वो आपको यहाँ पर बनता हुआ दिखाई देगा कुछ इस प्रकार से। क्लियर। अब इसके बाद जब हम इसको दोबारा से ओपन करेंगे, इसके बाद जब हम दोबारा से इसको ओपन करेंगे तो ये आपके जो इतना वाला भाग है, यानी कि स्टार वाला भाग है, अगर आप ध्यान दीजिए, देखिए अगर मैं बात करूं जब इसको हम ओपन करेंगे तो ये आपके इतने वाले भाग को क्या करेगा, कवर अप करेगा, जहां का जहां पर आपको स्टार बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि स्टार्स की अगर हम संख्या की बात करें तो आपको चार स्टार बनते हुए दिखाई देंगे, लेकिन किस प्रकार से दिखाई देंगे तो जैसा कि आपको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, इस प्रकार से बनते हुए दिखाई देंगे। क्लियर। यानी कि अगर हम बात करें आंसर की तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। बात कर लेते हैं फटाफट से अगले टॉपिक पर संबंधित प्रश्न की, जो कि आपका यहाँ पर बेस्ड है पेपर फोल्डिंग से। पेपर फोल्डिंग से संबंधित जब हम प्रश्नों की चर्चा करते हैं तो यहां पर भी हम क्या करेंगे, वाटर इमेज और मिरर इमेज के ही कॉन्सेप्ट्स का यूज करेंगे। यहां पर बेसिकली आपका मिरर इमेज पर बेस्ड कॉन्सेप्ट ज्यादा यूज होने वाला है, क्योंकि अगर मान लेते हैं कि इसको हॉरिजॉन्टली अगर हम क्या करते हैं यहाँ पर बिंदीदार लकीरों के माध्यम से फोल्ड करते हैं तो जो आपका कॉन्सेप्ट यूज होता है वो आपका वाटर इमेज का कॉन्सेप्ट यूज होता है। लेकिन यहाँ पर जो ज्यादातर आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हुए दिखाई देते हैं वो आपको क्या वर्टिकल वर्टिकल बिंदीदार लाइनों के माध्यम से पेपर को फोल्ड करते हुए प्रश्न देखने को मिलते हैं। यानी कि जब हम इन पेपर्स की बात करते हैं, ये जो आपको पेपर देखने को मिल रहा है ये पेपर कैसे होते हैं, ये ट्रांसपेरेंट शीट होते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शन में या क्वेश्चन में मेंशन किया गया है ट्रांसपेरेंट शीट। यानी कि हिंदी की अगर हम बात करें तो पारदर्शी शीट, ठीक है, जो कि आर पार देखने को मिलती है। इट मीन्स अगर हम सिंपली बात करें तो इसको जब हम फोल्ड करते हैं, जब इसको हम क्या करेंगे, फोल्ड करेंगे, तो ये वाला जो आपका राइट साइड में इमेज दिखाई दे रहा है वो आपको कहाँ दिखाई देने लग जाएगा, वो आपको टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई देने लग जाएगा। यानी कि इस आकृति की अगर हम बात करें तो ये कुछ इस प्रकार से हमको बनती हुई दिखाई देने लग जाएगी। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा एलिमिनेट, क्योंकि ये जो आपका राइट मोस्ट एलिमेंट है ये क्या हो जाएगा, लेफ्ट मोस्ट एलिमेंट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें बाकी के विकल्पों को हम यहाँ पर कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, तो जो आपका नॉर्थ है वो टूवर्ड्स नॉर्थ ही रहने वाला है, वो साउथ में नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये साउथ में था, ये नॉर्थ हो गया, यानी कि ये भी एलिमिनेट, और ये आपका नॉर्थ में था, यहाँ पर साउथ हो गया, ये भी एलिमिनेट। बचा आपके पास एक ही विकल्प, ऑप्शन नंबर डी। तो प्रश्न चाहे आपका वाटर इमेज पर बेस्ड हो, प्रश्न चाहे आपका मिरर इमेज पर बेस्ड हो, अगर हम बात करें प्रश्न आपका पेपर कटिंग से रिलेटेड हो या प्रश्न आपका पेपर फोल्डिंग से रिलेटेड हो, एक ही अप्रोच, एक ही फंडे से यहाँ पर आप प्रश्न को आसानी से बना सकते हैं। जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया, देखना भी एक आर्ट है, देखना सीख गए तो प्रश्न बनाना सीख गए। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं यहाँ पर प्रश्न की बात करूं तो इसको जब हम फोल्ड करेंगे तो आप देख सकते हैं ये जो बीच वाली लाइन है इससे लगभग लगभग समान दूरी पर ये आकृति और साथ ही साथ आपको ये आकृति भी देखने को मिल रही है, यानी कि ये दोनों आकृतियां मर्ज होकर के एक आकृति के रूप में आपको नजर आएंगी। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। जैसा कि यहाँ पर स्क्वायर आपका एक ही है, यहाँ पर आपका स्क्वायर ऊपर नजर आ रहा है, ये हो जाएगा एलिमिनेट, ये हो जाएगा एलिमिनेट और ये भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। यानी कि आंसर की अगर मैं बात करूं तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यानी कि अगर मैं बात करूं मिरर इमेज की तो कोई लकीर इस प्रकार से तो ये हमें इस प्रकार से देखने को मिलेगी, यानी कि ये वाली लाइन भी आपको इसी प्रकार से बनती हुई इसमें दिखाई देगी। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो इन लाइनों की जब हम बात करते हैं, इस वाली लाइन की जब हम बात करते हैं तो जब इसको हम फोल्ड करेंगे, मैंने अभी अभी आपको बताया ये लाइन आपको कैसे दिखाई देगी, इस प्रकार से दिखाई देगी। तो यहां से हम स्टार्ट करेंगे और ये लाइन आपको इस प्रकार से बनती हुई दिखाई देगी, साथ ही साथ ये लाइन आपको इस प्रकार से बनती हुई दिखाई देगी। उत्तर की बात करें तो option A eliminate, option B eliminate, option C की अगर हम बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एलिमिनेट हो जाएगा। चुटकियों में विद इन सेकंड आप क्वेश्चन को देखते ही यहाँ पर आंसर कर सकते थे। चलिए एक और प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, अप्रोच हम सेम फॉलो करेंगे, कोई भी कॉम्प्लिकेशन यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिलने वाली। इस वाली लाइन की अगर हम बात करें जो कि आपको क्या कर रही है, राइट कॉर्नर पर टच होती हुई दिखाई दे रही है, वो कहां भी टच होती हुई दिखाई देगी आपको लेफ्ट कॉर्नर पर टच होती हुई दिखाई देगी, कुछ इस प्रकार से। क्लियर। और जो आपके यहाँ पर लेफ्ट कॉर्नर पर टच हो रही है सेकंड हाफ में, वो आपको फर्स्ट हाफ के राइट कॉर्नर पर टच होती हुई दिखाई देगी। और कहां तक गई थी ये, राइट कॉर्नर तक गई थी, तो ये कहां तक जाएगी, लेफ्ट कॉर्नर तक जाएगी, यानी कि इस प्रकार से आपको बनती हुई दिखाई देगी। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से आपकी लाइन टच होती हुई राइट कॉर्नर तक आई है, यहाँ से आपकी लाइन टच होती हुई कहाँ तक आई है, राइट कॉर्नर तक आई है। जबकि ये वाली लाइन की हम बात करें तो ये वाली लाइन आपको इस प्रकार से बनती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर लाइनें कितनी है, दो, यहाँ पर लाइनें कितनी है, दो। दोनों ही विकल्पों की हम बात करें, लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो ये वाली जो लाइन है, ये वाली, ये वाली आकृति आपको बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, ये वाली आकृति, ये वाली आकृति इसमें कहीं भी आपको बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, आकृति आपको बनती हुई दिखाई दे रही इस प्रकार से। अगर आप ध्यान देंगे तो आकृति आपको इस प्रकार से बनती हुई दिखाई दे रही है यहाँ पर, ये क्लियर। जबकि बाकी विकल्पों की बात करें तो बाकी विकल्प आप ऐसे ही क्या कर सकते थे, यहाँ पर एलिमिनेट कर सकते थे। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन हमें ऑप्शन नंबर ए और बी में हो सकता था, लेकिन अगर हम बात करें आसानी के साथ हम क्या कर सकते थे, ऑप्शन नंबर ए को एलिमिनेट कर सकते थे। जैसे कि आपको ये वाली आकृति बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला जो प्रश्न है देखते हैं आपके किस टॉपिक से है। तो यहाँ पर आपको एम्बेडेड फिगर यानी कि सन्निहित आकृतियों पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेगा। सन्निहित आकृतियों की अगर हम बात करें तो अलग अलग तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर हम प्रश्न की बात करें तो हमें बताना है कि जो दिए गए विकल्प हैं, चार विकल्प, वो आपकी दी गई आकृति में से, यानी कि चार विकल्पों में से कौन सी आकृति आपकी दी गई आकृति में क्या है, सन्निहित है या एम्बेडेड है। क्लियर। अब ऐसे विकल्पों में भी हम क्या करेंगे, एलिमिनेशन मेथड का यूज करेंगे। यानी कि अगर हम बात करें इस प्रकार के ये चार बनने वाले स्क्वायर्स की, तो अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर इस प्रकार से कहीं भी आपको चार स्क्वायर बनते हुए देखने को नहीं मिल रहे हैं, यानी कि ये हो गया आपका एलिमिनेट। क्लियर। फिर अगर हम बात करें इस वाली आकृति की तो देखेंगे कि हम आपको दी गई आकृति में कहाँ इस प्रकार की आकृति आपको देखने को मिल रही है, कहाँ पर आपको इस प्रकार की आकृति देखने को मिल रही है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इस प्रकार की आकृति की हम बात करें तो यहाँ पर आपको इस प्रकार की आकृति बनती हुई देखने को मिल रही है। और ऐसे प्रश्नों में आपको पहले ही बोल दिया जाता है rotation not allowed. Clear, rotation not allowed यानी कि यह आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर, यहीं से आप क्या कर सकते थे, आंसर दे सकते थे। जबकि हम बाकी के विकल्पों की बात करें तो देखिए, जब हम इस वाली आकृति की बात करते हैं, चार आपको इस प्रकार के स्क्वायर दी गई आकृति में कहाँ देखने को मिल रहे हैं, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं चार स्क्वायर इस प्रकार से। क्लियर। लेकिन जब हम बात करेंगे रिमेनिंग पोर्शन की, तो रिमेनिंग पोर्शन में आपको ये वाले जो हिस्से हैं ये छोटे हिस्से के रूप में दिखाई दे रहा है, जबकि आपके जो कॉर्नर वाले हिस्से हैं वो बड़े हिस्सों के रूप में दिखाई दे रहा है, जो कि यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा है। क्लियर। जबकि हम इस वाले अगर ऑप्शन नंबर सी की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी भी यहाँ पर आपको एलिमिनेट होता हुआ दिखाई देगा। कैसे, देखिए ऑप्शन नंबर सी की यदि मैं बात करूं तो सबसे पहले तो आपको इस प्रकार से यहाँ पर चार स्क्वायर्स को ढूंढ लेना है, जो कि आपको केवल और केवल एक ही या फिर आपको इस प्रकार से यहाँ पर नजर आ रहा है, या अगर हम बात करें तो आप कह सकते थे इस प्रकार से हमें यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर यहाँ पर वाला हम स्क्वायर लेंगे तो इसके आसपास कहीं भी आपको इस प्रकार का ट्रायंगल बनता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी भी क्या हो जाता है आपका एलिमिनेट हो जाता। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पर प्रश्न की बात करूं तो सीधे सीधे यहाँ पर आप आकृति में देख सकते थे आपको एक हेक्सागन बनता हुआ दिखाई दे रहा है इस प्रकार से। ये आपका हेक्सागन बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। आसान सा क्वेश्चन देखने को मिल रहा था। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर आपको ये आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है। कहां पर दिखाई दे रही है, तो ऑप्शन नंबर ए में आपको बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बाकी के विकल्पों को आपको देखने की जरूरत नहीं है। क्लियर। केवल और केवल हमें क्या करना है, देखना सीखना है। जब आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं तो आसानी से प्रश्न आपको समझ में आने लग जाते हैं और आपको अप्रोच भी पता है। तो यदि किसी प्रश्न में कठिनाई होती है तो मैंने आपको बताया किस प्रकार से आप पेपर फोल्ड करके पेपर को आप क्या कर सकते हैं, रोटेट करके टॉप साइड को बॉटम करके, बॉटम साइड को टॉप, या फिर लेफ्ट साइड को राइट, राइट साइड को लेफ्ट करके, और किस प्रकार से आकृतियां आप पेंसिल से या पेंसिल ड्रॉ करके भी यहाँ पर आंसर निकाल सकते हैं, या लास्ट फोल्ड पे आप मिरर को बना करके क्या कर सकते हैं, आकृतियों को निकाल सकते हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, एलिमिनेट, क्योंकि यहाँ पर कोई भी इस प्रकार से सीधी लाइन बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। क्लियर। इसके बाद अगर मैं ऑप्शन बी की बात करूं तो ऑप्शन बी भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पर इस प्रकार की कोई भी आकृति बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है, जैसा कि आप यहाँ पर दी गई आकृति में देख सकते हैं। ऑप्शन बी भी क्या हो जाएगा आपका एलिमिनेट। क्लियर। इसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर ऑप्शन सी की, तो ऑप्शन सी की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको फिर से सीधी लाइन इस प्रकार से कोई भी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी भी क्या हो जाएगा आपका एलिमिनेट हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कि ऑप्शन नंबर डी को आपको चेक करने की जरूरत है, लेकिन फिर भी आपकी तसल्ली के लिए, आपकी संतुष्टि के लिए यहाँ पर मैं सन्निहित आकृति को ड्रॉ कर रहा हूं ब्लू कलर के पेन से। तो ध्यान दीजिए, थोड़ा सा और मैं इसको बोल्ड कर लेता हूं। तो ये आपका हो गया, फिर हो गया आपका ये, इसके बाद अगर हम गए तो ये, और यहाँ हम गए थोड़ी ऊपर तक, फिर अगर हम बात करें तो ये और ये, यानी कि आप देख सकते हैं जो ब्लू कलर की आपको आकृति यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है वो आपको ऑप्शन नंबर डी में यहाँ पर क्लियरली देखने को मिल रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न देखते हैं आपको किस टॉपिक से देखने को मिल रहा है। तो ये प्रश्न भी आपके एम्बेडेड फिगर पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। अगेन अगर हम बात करें यहाँ पर तो आपको कोई भी इस प्रकार की हॉरिजॉन्टल लाइन देखने को नहीं मिल रही। किसमें नहीं मिल रही? ऑप्शन नंबर ए में। और किसमें नहीं मिल रही है? ऑप्शन नंबर सी में। अब हम बात करेंगे बचे हुए विकल्पों की। बचे हुए विकल्पों की अगर हम बात करें तो इस प्रकार से आपको एम कहां पर देखने को मिल रहा है, इस प्रकार से एम आपको कहां पर देखने को मिल रहा है। तो एम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें एम बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए ऑप्शन नंबर डी भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट। जबकि अगर हम बात करें यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी की तो आपको क्लियरली इस प्रकार से एम बनता हुआ दिखाई दे रहा है। पूरी की पूरी अगर हम आकृति की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस प्रकार से आपको आकृति बनती हुई दिखाई दे रही है, जो कि आपको क्वेश्चन फिगर में देखने को मिल रही है। क्लियर। तो थोड़ा सा आप क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्व करके फिगर्स को देख करके आसानी से ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं। बात करेंगे यहाँ पर अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो आसानी से आप यहां पर भी क्या कर सकते थे, प्रश्न को बना सकते थे। जैसा कि अगर मैं ऑप्शन नंबर बी की बात करूं तो आप क्लियरली देख सकते हैं इस प्रकार की आकृति आपको यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है। बाकी के ऑप्शंस आपके क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट। आपको क्वेश्चंस को देख करके बिल्कुल भी घबराना नहीं है, केवल क्या करना है, रिलैक्स मोड में एकदम कूल एंड काम होकर के आप आकृतियों को अगर देखिए तो ध्यान दीजिए कि ये आकृति आपको बनती हुई कहाँ देखने को मिल रही है। तो आप पाएंगे कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में इस प्रकार की कोई भी आकृति आपको बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है, और जैसे ही आप ऑप्शन नंबर बी पर पहुंचते हैं तो आप देखते हैं कि इस प्रकार की आकृति आपको यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है। आगे के ऑप्शंस को आपको चेक करने की आवश्यकता नहीं है, ऑप्शन नंबर बी ही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले पूछे गए क्वेश्चन की। अगले यदि यहाँ पर हम क्वेश्चन की बात करें तो अगर मैं पहले ही विकल्प की बात करूं, पहले ही विकल्प की यदि मैं चर्चा करूं तो ये हमको इस प्रकार से आकृति पूरी की पूरी बनती हुई दिखाई दे रही है, जैसा कि हमको यहाँ पर दी गई है। यानी कि इस बार आपको क्या किया गया, फिगर का एक पार्ट दिया गया और आपको पूछा गया है कि किस वाले आकृति में ये पार्ट आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर। यानी कि किस आकृति में आपको ये पार्ट देखने को मिल रहा है, यानी कि क्वेश्चन को पूछने का तरीका क्या है, बिल्कुल रिवर्स कर दिया गया है। अभी तक आपको क्या किया जा रहा था, एक पर्टिकुलर फिगर के चार छोटे छोटे पार्ट्स दे दिए जा रहे थे और पूछा जा रहा था कि इन पार्ट्स में से कौन सा वाला पार्ट फिगर में क्या है, एम्बेडेड है।
और इस बार आपको चार फिगर दे दिए गए और पूछा गया कि जो गिवन पार्ट है वो किस वाले फिगर में क्या है, एम्बेडेड है। तो क्वेश्चन कैसा भी अप्रोच हमारा हमें सेम रखना है, आसानी के साथ हम प्रश्न को बना पाएंगे। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। तो देखते हैं अगला प्रश्न आपका किस पर बेस्ड है। तो अगला प्रश्न आपका बेस्ड होने वाला है किस पर, फिगर सीरीज पर। यानी कि यहाँ पर हम क्या करते हैं, कुछ पैटर्न्स को फॉलो करते हैं और इन पैटर्न्स की यदि मैं बात करूं तो इनमें आपका जो डायरेक्शन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। यानी कि अगर हम बात करें डायरेक्शन की तो यहाँ पर अगर हम इसको एट इक्वल पार्ट्स में बांटें तो ईच पार्ट की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, 45 डिग्री हो जाएगी। और इसी बात को हमें क्या करना है, ध्यान में रखना है, यानी कि जो रोटेशन है वो आपका कितने एंगल में हो रहा है, यानी कि 45 डिग्री का रोटेशन हो रहा है या 90 डिग्री का रोटेशन हो रहा है। और कई बार आपको आकृतियों में चेंजेस भी होते हुए दिखाई देंगे, तो आकृति के कितने भाग में चेंज हो रहा है इसकी हम चर्चा करेंगे। जैसे मान लेते हैं आपका एक स्क्वायर है, स्क्वायर की अगर हम बात करें तो जब हम अगले स्टेप की बात करें तो अगले स्टेप में हो सकता है आपको स्क्वायर के क्या देखने को मिले, इस प्रकार से वन फोर्थ पार्ट में आपको चेंज देखने को मिले। फिर इसके अगले भाग में हम गए, यानी कि अगले स्टेप की अगर हम बात करें तो हो सकता है इस बार आपको इस प्रकार से चेंज देखने को मिले। इसके अगले स्टेप की अगर हम बात करें तो हो सकता है आपको इस प्रकार से यहाँ पर चेंज देखने को मिले। क्लियर? तो जो चेंजेस हैं वो आपके आकृतियों में क्या हो सकते हैं, आकृति के आधार पर उसके फर्स्ट हाफ, सेकंड हाफ, या अगर हम बात करें वन फोर्थ या वन बाई एट पार्ट में या वन बाई टू पार्ट में, इस प्रकार से आपको चेंजेस होते हुए दिखाई दे सकते हैं। या अगर हम रोटेशन की बात करें एलिमेंट्स के, तो एलिमेंट्स के रोटेशन एंगल पर बेस्ड हो सकते हैं। कई बार आपके जो एलिमेंट्स होंगे वो क्या हो जाएंगे, डार्क हो जाएंगे, कई बार वो आपके क्या हो जाएंगे, यानी कि फिल हो जाएंगे डार्क कलर से, या कई बार आपके वो क्या हो सकते हैं, उस फिल वाले पार्ट को ब्लैंक किया जा सकता है। क्लियर? तो सीधे हम चर्चा करेंगे प्रश्नों की और प्रश्नों में ही इस बात को समझते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले डायरेक्शन की हमने चर्चा की और डायरेक्शन पर ही बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। एमपी पुलिस एसआई 2016 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं डायरेक्शन की, डायरेक्शन की अगर हम यहाँ पर टर्म में बात करें तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये वाला पार्ट, यानी कि अगर हम बात करें तो ये 90 डिग्री वाले हिस्से को क्या कर रहा है, कवर अप कर रहा है। यानी कि अगर ये टोटल 360 है तो ये 90 डिग्री को कवर कर रहा है। और इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन देखने को मिल रहा है। यानी कि इस वाले भाग की अगर हम बात करें तो इसमें भी 90 डिग्री का रोटेशन और इसमें भी आपको 90 डिग्री का रोटेशन देखने को मिल रहा है। अगेन आपको 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, अगेन आपको 90 degree anti clockwise. It means अगले स्टेप की अगर हम बात करें तो फिर से आपको 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन देखने को मिलेगा। यानी कि आकृति आपको एज इट इज बनती हुई दिखाई देगी, क्योंकि हमें पता है कि किसी भी अगर हम बात करें सर्कुलर पाथ पर 90 90 डिग्री के जब हम चार रोटेशन लेंगे एक ही डायरेक्शन में तो हम दोबारा से वहीं पर क्या करेंगे, पहुंच जाएंगे। यानी कि अगला जो रोटेशन होगा चार बार, यानी कि पहला रोटेशन, दूसरा रोटेशन, तीसरा रोटेशन और चौथा रोटेशन हमें वहीं पर पहुंचा देगा जहां से हमने स्टार्ट किया था। जस्ट लाइक अगर नॉर्थ से हम क्या करें, चार बार रोटेट करना शुरू करें 90 डिग्री, तो ये हो गया आपका एक, ये हो गया दो, ये हो गया तीन, और पुनः हम पहुंच जाएंगे कहाँ, नॉर्थ पर। यानी कि अगला वाला जो आकृति बनता हुआ दिखाई देगा वो आपको एज इट इज बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर?
अब जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आकृतियों में भी आपको परिवर्तन होता हुआ दिखाई दे सकता है, और अगर मैं बात करूं यहाँ पर ये आपको लगभग लगभग सर्कल, या अगर मैं, मैं बात करूं ओवल शेप आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है, सर्कल की बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये अगर हम बात करें इतने हिस्से की तो आप कह सकते हैं कि एक ओवल शेप का ये वन बाई फोर क्या है, पार्ट है। यानी कि अगर इस हिस्से को मैं यहाँ पर आइडेंटिफाई करूं तो आप कह सकते हैं कि ये हिस्सा जो है आपका क्या है, वन बाई फोर पार्ट है इस ओवल शेप का। यानी कि इसको अगर हम चार बार घुमाएं तो ये कंप्लीटली एक ओवल शेप बनता हुआ दिखाई देगा। तो ये हो गया एक बार, ये हो गया आपका दो बार, तीसरे बार की अगर हम बात करें, यहां पर अगर आप ध्यान दें तो ये लगभग आधा कंप्लीट हो गया, यहाँ पर आपका ये कंप्लीट हो गया। अच्छा, ये आधा आपका पहले से ही था, यहाँ पर ये आपका आधा कंप्लीट हो गया। ये अगर मैं बात करूँ थ्री बाई फोर कंप्लीट हो गया, यानी कि नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा एक ओवल शेप हमें बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपका वन बाई फोर था, यहाँ पर वन बाई टू हो गया, यहाँ पर आपका थ्री बाई फोर हो गया, और यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, एक कंप्लीट आपको शेप बनता हुआ दिखाई देगा। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, अगेन आसानी से डायरेक्शन के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि पहले था नॉर्थ, नॉर्थ से हो गया ईस्ट यानी कि 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, फिर हो गया साउथ यानी कि 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, फिर अगर हम बात करें तो हो जाएगा आपका वेस्ट यानी कि 90 degree anti clockwise. Option number three क्या हो जाएगा यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी में आपको गिवन है यहाँ पर थ्री, जो कि क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो अगेन आपको यहाँ पर डायरेक्शन पर बेस्ड कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। नॉर्थ से हो जा रहा है ईस्ट, इस बार जो आपका रोटेशन है वो किस डायरेक्शन में है, वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है। ईस्ट से हो गया साउथ, साउथ से हो जाएगा आपका वेस्ट, यानी कि आंसर की हम बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, जो कि आपको फोर्थ फिगर में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए फटाफट से मूव करते हैं यहाँ पर अगले प्रश्न में। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो मैंने कहा कि हमें देखना है कि जो आपका शेप है, जो आपका स्क्वायर है, उसके किस भाग में रोटेशन आपको या कितने भाग में रोटेशन होता हुआ या मूवमेंट होता हुआ एलिमेंट्स का दिखाई दे रहा है। तो सर्कल की अगर हम बात करें तो पहले स्टेप में यहाँ पर था, अगले स्टेप में आपका यहाँ आ गया, यानी कि इसको अगर हम चार इक्वल पार्ट्स में बांट दें तो अगेन आप देखेंगे कि 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज का रोटेशन हो रहा है, साथ ही साथ जो आपका फिल वाला पार्ट था इस बार आपका ब्लैंक देखने को मिल रहा है। तो ये वाला पार्ट हो रहा है आपका एंटी क्लॉकवाइज और ये वाला पार्ट हो रहा है आपका क्लॉकवाइज, यानी कि ये क्लॉकवाइज हुआ तो यहाँ आया, फिर यहाँ आएगा, फिर आपका देखने को मिलेगा यहाँ पर नीचे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एलिमिनेट, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एलिमिनेट। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर ब्लैंक था तो यहाँ पर आपको फिल दिखाई देगा जो कि दोनों में देखने को मिल रहा है। अब जब हम बात करते हैं सर्कल की तो सर्कल यहाँ से आ गया यहाँ, यहाँ से आ गया नीचे, और नीचे से जाएगा कहाँ, टूवर्ड्स ईस्ट, और ईस्ट में जाएगा तो कैसा होगा, ब्लैंक होगा, जो कि आपको दोनों ही विकल्पों में ब्लैंक देखने को मिल रहा है जो आपकी बचे हुए विकल्प हैं। क्लियर।
अब हम बात कर लेते हैं प्लस की, तो प्लस यहाँ से गया कहाँ, ईस्ट, ईस्ट से गया कहाँ, नॉर्थ, नॉर्थ से कहाँ जाएगा, वेस्ट आ जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? तो टॉपिक कोई भी हो, वाटर इमेज हो, मिरर इमेज हो, पेपर हो, कटिंग हो, फोल्डिंग हो, यानी पेपर कटिंग या पेपर फोल्डिंग की अगर हम बात करें, इसके अलावा अगर मैं बात करूं एम्बेडेड फिगर पर बेस्ड क्वेश्चन हो, इवन आपका फिगर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन हो, आसानी से आप प्रश्नों को बना पाएंगे। क्लियर? बात करते हैं फटाफट से यहाँ पर अगले क्वेश्चन की, जो कि आपका फिगर कंप्लीशन पर बेस्ड क्वेश्चन है, जहां पर आपको कोई एक आकृति दी गई होगी और उसका एक पार्ट क्या होगा, मिसिंग होगा, और आपको बताया, ज-, अ, ब-, बताना होगा कि आपके जो दिए गए विकल्प हैं उनमें से कौन सा वाला पार्ट यदि उस आकृति में जोड़ दिया जाए तो आकृति आपकी क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर फटाफट से क्वेश्चन की। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आपको पता है कि यहाँ पर इसके जो ऊपर वाला ये वन फोर्थ पार्ट है ये क्या है, मिसिंग है। तो बताइए दी गई आकृतियों में से कौन सी वाली आकृति, अ, यहाँ पर जोड़ दी जाए कि आकृति आपको कंप्लीट होती हुई दिखाई दे। तो आपको पता है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एलिमिनेट, क्योंकि इस प्रकार की कोई भी लाइन यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एलिमिनेट, क्योंकि इस प्रकार का ट्रायंगल कोई भी आपको यहाँ पर इसके थ्री फोर्थ पार्ट में देखने को नहीं मिल रहा है। ऑप्शन नंबर सी भी हो जाएगा एलिमिनेट, क्योंकि ये ओवल शेप या अगर सर्कल की बात करें तो आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो बचा एक ही option, option number D. Option number D को यदि यहाँ पर आप क्या करते हैं, फिल करते हैं, तो आकृति आपकी क्या हो जाएगी, कंप्लीट होती हुई आपको दिखाई देगी। क्लियर? यहाँ पर बन जाएंगे आपके दो स्टार इस प्रकार से, एक यहाँ और एक यहाँ। क्लियर? चलिए एक और प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो समझिए, ध्यान से समझिए, स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। अब स्क्वायर की अगर हम बात करें तो इसको इस प्रकार से हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं, बांट लेते हैं। तो आप देख रहे हैं इस बार कलर यहाँ था तो अगली बार कलर वाला एरिया आपको कहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ पर देखने को मिलेगा, यानी कि ये वाला एरिया हो जाएगा ब्लैंक और इस प्रकार से आपकी आकृति बनती हुई दिखाई देगी। तो अगर हम बात करें ऑप्शंस की तो देखिए किन किन ऑप्शन में आपको ये देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ ये वाली लाइन की अगर हम बात करें तो ये लाइन आपकी कंप्लीटली कहाँ तक जाएगी, कॉर्नर तक बनती हुई दिखाई देगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका एलिमिनेट। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी आपका हो जाएगा right answer, option number B आपका राइट आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा समझिए, क्योंकि ऑप्शन नंबर बी की अगर हम बात करें तो आपको ये वाली लाइन, ये वाली, ये वाली लाइन यहाँ पर बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। जबकि हम बात करें ऑप्शन नंबर सी की तो ऑप्शन नंबर सी आप यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका एलिमिनेट हो जाएगा, क्योंकि ये जो डार्क वाला या फिल वाला पार्ट है वो आपका कहाँ है, टूवर्ड्स राइट है, या बोल सकते हैं आप यहाँ पर ऊपर की ओर आपको दिखाई दे रहा है जो फिल वाला पार्ट है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी भी क्या हो जाएगा यहाँ पर एलिमिनेट हो जाएगा। क्लियर। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो आप, जो कि आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देखने को लग रहा है, कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देखने को लग सकता है। ठीक है, कैसे अप्रोच करना है तो बात करें अगेन ये वाली लाइन, जैसे कि ये वाली लाइन यहाँ पर कंप्लीटली आपको टच होती हुई दिखाई दे रही दोनों कॉर्नर्स पर, तो ये लाइन भी आपको कंप्लीटली टच होती हुई दिखाई देगी दोनों कॉर्नर्स पर। क्लियर।
अब इसके बाद अगर मैं बात करूं ये वाली लाइन की, ये वाली लाइन जो यहाँ से यहाँ तक गई है, तो ये वाली लाइन भी आपकी कहाँ से कहाँ तक आएगी, यहाँ से यहाँ तक आएगी। क्लियर, यहाँ से यहाँ तक आपको लाइन बनती हुई दिखाई देगी। तो इस प्रकार की अगर मैं आकृति की बात करूं तो यानी कि ये लगभग मिड वाले से आएगी और कॉर्नर को टच करेगी, मिड वाले से आएगी कॉर्नर को टच करेगी। तो यहाँ पर मिड से आती हुई कॉर्नर को टच करती हुई ना तो ऑप्शन ए में दिखाई दे रही है, ना तो ऑप्शन बी में दिखाई दे रही है और ना तो ऑप्शन डी में दिखाई दे रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। फिर से देख लो कैसे बनाना था, किया क्या हमने, हमने कहा ये वाला जो डायगोनल लाइन है ये क्या करेगा, दूसरे कॉर्नर को टच करेगा। इस वाली लाइन की अगर हम बात करें तो जिस प्रकार से ये आपके यहाँ से जाती हुई कॉर्नर को टच करे, उसी प्रकार ये लाइन भी कहाँ पे आएगी, यहाँ से आती हुई आपके कॉर्नर को टच करती हुई दिखाई देगी। अब अगर हमें चुनना है तो हमें केवल इस हिस्से की बात करनी होगी। जब हम इस हिस्से की बात करेंगे यानी कि बीच से आती हुई लाइन और कॉर्नर को टच करती हुई हमें किस विकल्प में देखने को मिल रही है, ना तो ऑप्शन ए में देखने को मिल रही है, ना तो ऑप्शन बी में देखने को मिल रही है, और साथ ही साथ हम बात करें ना तो ऑप्शन डी में देखने को मिल रही है। तो आसानी से हम यहाँ पर प्रश्न को बना सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो इस प्रकार के प्रश्नों में आपका जो अप्रोच है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही साथ आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी आपको एग्जाम में हेल्प करेगी। क्लियर? तो करना क्या है, आपको सेम अप्रोच को फॉलो करना है और अगर हम बात करें नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके एग्जाम में जाना है, जिससे आप कॉन्फिडेंस के साथ पूछे गए प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर विद इन टाइम चुटकियों में बना सकें, जिससे आप अपना जो बाकी का बचा समय है वो दूसरे सेक्शंस में भी आराम से इत्मीनान के साथ रिलैक्स मोड में दे पाए और जिस उद्देश्य के लिए आप एग्जाम में गए हैं उस उद्देश्य में आप सफल हो पाए। क्लियर? तो इसी के साथ आज का सेशन हम लोग यहाँ पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में, जहां पर हम लोग और भी अमेजिंग कॉन्सेप्ट्स के साथ, अमेजिंग टॉपिक्स के साथ में आपके साथ में फिर से जुड़ेंगे। तो आपको भी हमारे साथ डेडिकेशन के साथ में जुड़े रहना और यदि आपको सेशन अच्छा लगता है तो सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you.